स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर अपने इस चैनल में दीपा पांडे के साथ साथ जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डिजिनल इंडिया के इस यूग में आजकल हर कोई पैसों की ट्रांजेक्शन्स के लिए UBI Apps का इस्तिमाल करता है लेकिन ऐसे में कई बार जब हम अपनी पैमेंट करते हैं Google Pay, Phone Pay, Pay Time आधी के माधियम से जब हम कोई पैमेंट की ट्रांजेक्शन्स करते हैं तो कई बार देखा गया है कि गल्ती से ऐसा हो जाता है कि आपके पैसे जिसे आप ट्रांस्वर करना चाहते हैं उसकी जगे किसी और को ट्रांस्वर हो जाते हैं तो ऐसे में हमारे मन में डर आता है कि भविश्य में अगर किसी के साथ ऐसा हो जाए या एक्च्वल में अगर ऐसा हो गया है तो अब हमें क्या करना चाहिए कहां हमें इसकी कंप्लेंट करनी चाहिए कि हमारा पैसा वापस आ जाए तो चलिए स्क्रीन पर चलते हैं और साथ यह इसकी ओफिशल वेबसाइट में आने के बाद कंप्यूटर पर आप हैं तो आप उपर राइट साइड में एक गेट इन टॉप्शन आपको दिखाए देगा वहां पर आपको क्लिक करना है जहां पर ड्रॉप डाउन लिस्ट में से आपको यूपी आई कंप्लेंट सेलेक्ट करना है और अगर आप मोबाइल पर है तो मोबाइल की स्क्रीन में आपको इस प्रकार से जब ऑफिशल वेबसाइट पर आ जाएंगे तो वहां से आपने इसे स्क्रॉल डाउन करना है स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको नीचर कंज्यूमर का एक ओप्शन थेना है इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहां पर आपको कंप्लेंड के नीचे कई अप्शन दिखाई देगे सबसे पहले औप्शन्न पर आपको यहां क्विक करना है क्लिक करने के बाद ब्रॉप्टाउन में आपको कई इनफॉ परज़न है तो हम यहाँ पर इस पर click करेंगे click करने के बाद हमें दूसरा नीचे से यहाँ select करना है type of issue यानि किस प्रकार का issue है जब हम यहाँ पर click करेंगे तो drop down list में आपको कई options दिखाई देंगी आपको इन्हें अच्छे से पढ़ लेना है सबसे पहला option आप देख सकते हैं कि amount debit हो गया है लेकिन जिसको भेजना था उसे credit नहीं हुआ है दूसरा transactions fail है पर amount debit हो चुका है तीसरा incorrectly transfer हो गया है another account में जिसे हम भेजना चाहते थे उसके अलावा किसी और के account में पैसा चला गया है इससे अगला आप यहां देखेंगे transactions का time out हो गया है बट amount कर चुका है उसके नीचे आपको option दिखेगा fraudulent transactions का इस तरीके से कई options आपको दिखाई देंगी जो भी आपके case में fit होता है उसे यहां पर select कर लिजेगा उसके बाद नीचे यहां comments में आपको अपने जो issue था उसके बारे में detailed information brief में लिखनी है जिसके 500 characters यहां पर allow है इसके ब bank का नाम select करना है जब आप इस पर click करेंगे तो आपको यहां पर bank की कई list यहां पर open होगी drop down list में आप इसमें से अपना concern bank choose कर लिजेगा उसके बाद आपको नीचे virtual payment address यहां पर enter करना है इसके बाद नीचे आपको यहां से calendar से जिस state पर यह आपका transaction हुआ है जिसके बारे म आप अपने bank account statement से jury attachment यहां choose file पर click करके upload कर सकते हैं आपने जो भी अपनी detail enter की है उसे आप दुबारा से check कीजेगा detail आपकी correct होनी चाहिए इसको confirm करने के बाद आप नीचे submit के button पर click कर देंगे उसके बाद bank की duty बनती है वो इस पर कारेवाही करेगी और आपके पैसे को वा नीचे description box में आपको देंगे आप वहां से use कर सकते हैं तो फिर मिलेंगे आपसे ऐसे किसी नई topic के साथ किसी नई कानूनी जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार